हेलो एवरीवन, it's Ayush भैया। आज के वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप क्वेस्ट डीबी के स्वैग्स को क्लेम कर सकते हैं। यार एक क्वेस्ट डीबी का चैलेंज बहुत पहले आया था और उस पर्टिकुलर टाइम पे मैं बैंगलोर में था और जिस रात में चैलेंज खत्म हुआ है उसी पर्टिकुलर टाइम पे मैंने ये वीडियो डाली थी। छह मिनट की वीडियो थी और एक दो मिनट लाइव रही थी बस। और उसी टाइम पे लोगों की कमेंट आ गए थे, मुझे पता चल गया था कि ये वाला प्रोग्राम खत्म हो गया है, इसलिए मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो को प्राइवेट कर दिया था। और प्राइवेट करते ही मैंने क्वेस्ट डीबी की टीम को मेल किया था कि ये प्रोग्राम क्लोज हो गया है और मुझे वीडियो बनाना है, मैंने अपने बारे में बता दिया था। तो फिर आज सुबह इनका मेल आया था कि बीटेक कॉमर्स वाला the swag program is live again on our website, जैसे कि आप देख सकते हैं, तो आप वीडियो बना सकते हैं। तो मैंने सोचा चलो वीडियो बनाते हैं और आपको इसके बारे में बताते हैं। तो ये जो पिछले वाली वीडियो का थंबनेल था, क्योंकि इसको सिर्फ पचास लोगों ने देखा था, तो यही थंबनेल को मैं आज की वीडियो में फिर से यूज कर लूंगा। तो यार चलो फिर आप प्रोग्राम के बारे में बात करते हैं। उससे पहले यार दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। पहला, ये वीडियो अगर पसंद आए प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना। सेकंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, ऐसी बहुत सारी वीडियोस की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, उसे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और third most important point, description box में आपको Newton school full development course की लिंक मिल जाएगी। आप लाइफ के किसी भी फेज में हो, करियर को स्विच करने का सोच रहे हो या ग्रेजुएट होने वाले हो, हर पर केस में ये कोर्स आपके लिए बेस्ट रहेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन में चेकआउट कर लेना। चलिए अब बात करते हैं क्वेस्ट डीबी चैलेंज की। तो यार क्वेस्ट डीबी गिटहब में एक रिपोजिटरी है, एक तरह से एक प्रोजेक्ट है जिसके अपने फीचर्स हैं, प्रोडक्ट हैं, लर्न कर सकते हैं, डॉक्स, प्राइसिंग, ये सब। और शॉर्ट में समझें तो an open source project that thrives on collaboration and quality. जो मेन इसकी चीजें हैं जिसकी वजह से ये चल रहा है वो कोलैबोरेशन और क्वालिटी की वजह से। We are super proud of the QuestDB community and everything our contributors do. कोई गिटहब का प्रोजेक्ट होता है उसमें बंदे कंट्रीब्यूट करते हैं। कंट्रीब्यूट कैसे करते हैं? कोई इशू होता है तो पहले तो कोड बेस को समझ के उस इशू को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं, या फिर जब कोड बेस को आप सही से देखते हैं तो आपको उसमें बहुत सारे इश्यूज दिखते हैं, तो फिर आप इश्यूज को रेज कर सकते हैं, फिर उनको सॉल्व कर सकते हैं ऐसे। तो यही कॉन्ट्रीब्यूटर्स की बात करी है इन्होंने, जो opensource में कंट्रीब्यूट करते हैं। तो अब ये चेंज क्या करना चाहते हैं, जो इनके कॉन्ट्रीब्यूटर्स हैं, जो opensource में कंट्रीब्यूट करते हैं, इनके रिपोजिटरी में, इनके प्रोजेक्ट में उनको ये क्वेस्ट डीबी की टी शर्ट देना चाहते हैं। ठीक है, अब पहले ये प्रोग्राम में तीन लेवल थी, एक लेवल में कुछ स्वैग्स मिल रहे थे, शायद पिछले वाले वीडियो में अभी भी इमेज हो तो एक ये स्वैग्स मिल रहे थे ये वाले, और दूसरी लेवल में ये स्वैग्स मिल रहे थे, तीसरे में टी शर्ट और यही कुछ मिल रहा था जो अभी मिल रहा है। तो उन्होंने बाकी दोनों जो लेवल थी उनको हटा दिया है क्योंकि बहुत ही सिंपल थी। अब इन्होंने जो मेन लेवल है जिसमें आपको ये तीन काम करने हैं, ये क्वेस्ट डीबी की टी शर्ट लेने के लिए ये रखा है सिर्फ। और सिंपल सा यार, अगर आपने ये तीनों चीजें कंप्लीट कर दी, कैसे करनी है, अगर इसके ऊपर आपको वीडियो चाहिए हो तो मैं एक सेपरेट वीडियो बना के आपको शो भी कर दूंगा कैसे करना है। सिंपल सी चीज है यार। अब इसके बारे में बात करते हैं। उससे पहले अगर आपने तीनों कंडीशन कर दी तो बस एक ही नीचे फॉर्म है, इसको आप फिल करिएगा। जैसे आप इसको फिल करेंगे आपके घर में टी शर्ट डिलीवर हो जाएगी। बट ये वेरीफाई करेंगे कि आपने सब कुछ सही से किया है कि नहीं। करना क्या है टी शर्ट के लिए, star our GitHub repository, star करना है, बहुत ही सिंपल चीज है। गिटहब रिपोजिटरी को ओपन करना, आप देख सकते हैं ऐसी कुछ रिपोजिटरी है, इलेवन के स्टार्स हैं, तो बस आपको यहाँ पे स्टार करना है। स्टार कैसे करेंगे, पहले साइन इन करना अपने गिटहब अकाउंट में, बस स्टार पर क्लिक करना, बस पहला टास्क कंप्लीट हो गया। और याद रखना किस गिटहब अकाउंट से स्टार किया है, क्योंकि जब आप फॉर्म को फिल करेंगे तो ये आपसे गिटहब अकाउंट का यूजर नेम पूछेंगे, जिससे ये वेरीफाई कर पाए कि आपने स्टार किया है कि नहीं। सेकंड है, आपको questdb stack overflow tag को वॉच करना है। वॉच मतलब क्या, सिंपली मैं इस आर्टिकल को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अटैच कर दूंगा, आप देख सकते हैं वॉच टैग और इग्नोर टैग्स के बीच में डिफरेंस क्या होता है। अगर मैं शॉर्ट में बताऊं तो वॉच मतलब जो भी स्टैक ओवरफ्लो में हैशटैग हो क्वेस्ट डीबी के, उन क्वेश्चंस के आपको आंसर करना है, एक तरह से कंट्रीब्यूट करना है, लोगों की मदद करनी है स्टैक ओवरफ्लो में भी। बाकी आप इस आर्टिकल को पढ़ सकते हैं, इससे आपको पता चल जाएगा वॉच टैग और इग्नोर टैग में डिफरेंस क्या होता है। इसके लिए बस क्लिक करना है, वो सारे हैशटैग आपको शो हो जाएंगे स्टैक ओवरफ्लो की वेबसाइट पर। 204 क्वेश्चंस हैं, तो आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं। तीसरे में क्या करना है, या तो कोई बग को फिक्स कर दो, या तो कोई फीचर जो आपको लगे इनके कोड बेस में मिसिंग है वो ऐड कर दो, मतलब कंट्रीब्यूट कर दो इनके opensource प्रोजेक्ट में गिटहब पे, या तो आप कोई और मीनिंगफुल कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं पुल रिक्वेस्ट की मदद से। और कंट्रीब्यूट कैसे करना है, या तो आप हेल्प कर सकते हैं एक नए फीचर को बिल्ड करने में, यहाँ पे क्लिक करना, वो ओपन हो जाएगा, आपको स्टेटस बता देंगे। दूसरा, या तो आप इनके कोड बेस में कोई इशू को रिपोर्ट कर सकते हैं बेसिकली गिटहब पे। और तीसरा, या तो आप डॉक्स को भी इंप्रूव कर सकते हैं। देखो काफी तरीके हैं यार कंट्रीब्यूट करने के। एक मैंने ये वीडियो बनाई थी हैकटोबरफेस्ट के टाइम पे, ये वाली how to contribute in Hacktoberfest. Basically ये वीडियो वही है how to contribute in open source GitHub, तो इसे जाके आप देख सकते हैं। सिंपली अगर मैं आपको बताऊं तो तरीके होते हैं, या तो आपने उनके कोड बेस को देखा, उसमें आपको कोई इशू दिखा तो आप उसको रेज कर सकते हैं, या तो आप यहाँ पे क्लिक करके पता कर सकते हैं कैसे आप नए फीचर को ऐड कर सकते हैं इनके कोड बेस में, इनके एक तरह से वेबसाइट में। और तीसरे गुड फर्स्ट इश्यूज वाले कंट्रीब्यूशन ये भी होते हैं कि आप इनकी डॉक को पढ़ें, उसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो या कोई सिंपल, एकदम सिंपल कंट्रीब्यूशन करते हैं, इनमें से आप कोई भी कर सकते हैं। बस एक चीज है कि इसके लिए आपको थोड़ा देखना पड़ेगा, इनके कोड बेस को देखना पड़ेगा, कौन सा टेक्स्ट टैग यूज किया गया है, वेबसाइट में कुछ गलती है, कहीं पे कुछ गलती है, इसलिए थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। तो ये दो कंडीशन तो बहुत ही सिंपल है, तुरंत हो जाएंगी। तीसरी वाली में इन सब में से आप कुछ भी कर सकते हैं। बेसिक चीज ये कि आपको इनके प्रोजेक्ट में गिटहब पर कंट्रीब्यूट करना है। क्लेम कैसे करना है, ये फॉर्म को ओपन करेंगे आप और यहाँ पे ईमेल डालना, वही ईमेल डालना जिससे यहाँ पे सबमिट करना है। तो मैं कोई भी एक ईमेल डाल के आपको दिखा देता हूँ। और ईमेल को डालने के बाद नेक्स्ट करना, यहाँ पे गिटहब आईडी डालना जिससे वो पहले वाले टास्क के लिए आपको वेरीफाई कर ले कि आपने इनकी रिपोजिटरी को स्टार किया है कि नहीं। और फिर जो स्लैक कम्युनिटी है इसमें भी आपको रजिस्टर करना है, यहाँ पे ईमेल डाल के सबमिट करना है बेसिकली। तो जो भी ईमेल आप यहाँ पे फिल करिएगा उस ईमेल को यहाँ भी आपको डालना पड़ेगा बताने के लिए। तीसरा ये, जब आप कोई वैलिड कंट्रीब्यूशन कर देंगे, इनके हिसाब से वैलिड कंट्रीब्यूशन कौन से, कंट्रीब्यूशन करना कहाँ पे, गिटहब रिपोजिटरी में, और कौन से, या तो गिटहब पुल रिक्वेस्ट या बग रिपोर्ट। तो जैसे ही आप गिटहब पुल रिक्वेस्ट को क्रिएट करेंगे, जैसे इनकी गिटहब रिपोजिटरी पर चलते हैं और आपको कोई भी इशू दिखेगा, ठीक है, जैसे मानो इशूज में गए, आप कोई भी इशू मुझे दिखा, ये सब के लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, अभी मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ। अगर वो वीडियो चाहिए हो तो कमेंट करके बता देना। तो जैसे मानो ये इशू है, तो पहले तो मैं पता करूंगा ये इशू है किस चीज का, उसके बाद जैसे मानो मैंने इसको ठीक कर दिया, ठीक करने के बाद मैं एक पुल रिक्वेस्ट क्रिएट करूंगा, जो पुल रिक्वेस्ट को वो लोग वेरीफाई करेंगे। और बस आपको पुल रिक्वेस्ट जैसे मानो ये मैंने क्रिएट कर दी, तो बस इस पर क्लिक करना है और ये पुल रिक्वेस्ट का मेरी लिंक है, इसको कॉपी करूंगा, मेरी नहीं है मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है, फिर यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा। अब इन्होंने वैलिड कंट्रीब्यूशन का है, ठीक है, तो ये भी हो सकता है कि वो पुल रिक्वेस्ट मानी जाए जो मास्टर में मर्ज कर दी गई हो, मतलब जो ये लोग वेरीफाई कर दें उसको वैलिड कंट्रीब्यूशन माना जाएगा। तब भी आपको लिंक तो पुल रिक्वेस्ट की अटैच करनी होगी, तो बस कॉपी करके यहाँ पे अटैच कर देना और फिर अपनी टी शर्ट का साइज सेलेक्ट करना है और फिर नेक्स्ट पे जाना, यहाँ first name last name country अपना पूरा एड्रेस और फिर नेक्स्ट करके इस फॉर्म को फिल कर देना। तो सिंपल से स्टेप्स हैं जो आपको फॉलो करने हैं टी शर्ट को लेने के लिए। स्टार्टिंग वाली दो चीजें तो बहुत ही सिंपल है और थर्ड वाले में आपको थोड़ा सा इनके कोड बेस को समझना पड़ेगा और कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा। कंट्रीब्यूशन किसी तरह का भी हो सकता है, या तो सिंपल हो सकता है, डॉक्यूमेंटेशन में कुछ चेंज कर दिया, या तो कोई वैलिड हो सकता है पहले इशू को समझा, फिर इशू को ठीक किया, पुल रिक्वेस्ट जनरेट करी और फिर उसको शेयर किया इनके साथ। तो यार ऐसे आप टी शर्ट ले सकते हैं। आई होप आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। लिंक इसके आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। बाकी अगर इसके ऊपर डाउट हो या सेकंड वीडियो चाहिए हो तो मुझे कमेंट करके बता देना, जिसमें मैं आपको शो कर दूंगा कैसे कंट्रीब्यूट करना है। सो यार अपनी short and to the point video थी, आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना। चलिए आप बात करते हैं one of the best course के बारे में, Newton school full development course. So यार इस कोर्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप लाइफ की किसी भी फेज में हो, ये one of the best course होगा आपके लिए। इस कोर्स में आपको ईएमआई ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लिंक पर क्लिक करके एक बार रजिस्टर करना, I am hundred percent sure आपको जरूर पसंद आएगा। अगर आपको पसंद आए तो आप ईएमआई ऑप्शन को अवेल कर सकते हैं। इस कोर्स में आपको best in class industry mentors पढ़ाते हैं, तो लिंक इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, जरूर चेकआउट करना। सो यार चलो वीडियो को रैप अप करते हैं। उससे पहले दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। पहला ये न्यूटन स्कूल की वेबसाइट से लॉन्च पैड इनिशिएटिव को चेकआउट करना मत भूलना। उससे आप प्रोग्रामिंग फंडामेंटल कोडिंग स्किल्स को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है। Second most one point, full development course की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसे चेकआउट कर लेना। चैनल पर नए होना, चैनल सब्सक्राइब करना, इस वीडियो को लाइक करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चलते हैं।